Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to our YouTube channel. जैसे कि आपने देखा कि एट्थ क्लास का रिज़ल्ट आ गया है। कल मैंने आपको शाम को बताया था कि ट्वेंटी एट्थ को आपका रिज़ल्ट जो है डिक्लेयर हो जाएगा। तो रिज़ल्ट डिक्लेयर हो गया है। जो बच्चे टॉप किए हुए हैं, दो बच्चे जो है वो सरकारी स्कूल के हैं और एक प्राइवेट स्कूल। तो मैं आपको बताती हूँ उन बच्चों के नाम। पहले आपको ये बता देते कितने बच्चों ने पेपर दिया था और उसमें से कितने बच्चे पास आउट हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर ये चीज़, यहाँ पर ये 28 अप्रैल को जो आपका नतीजा आया है, यहाँ पर 28 अप्रैल को आपका नतीजा आठवीं के जो बच्चे थे, देखो यहाँ पे, यहाँ पर आपके टोटल इतने बच्चों ने पेपर दिया था, दो लाख अंठानवे हज़ार एक सौ सत्ताईस बच्चों ने, ठीक है, जिसमें से पास हुए हैं दो लाख बानवे हज़ार दो सौ छः बच्चे, ठीक है। और पास प्रतिशत अगर नतीजे का हम पास प्रतिशत देखें तो 98.1 रहा, मतलब दो प्रतिशत के करीब बच्चे जो हैं वो फेल हैं। तो यहाँ पर बताया कि पिछले साल नालो इस साल जो है कम बच्चे फेल हैं, ठीक है। अब उन बच्चों का देख लेते हैं जो बच्चों ने जो है टॉप किया हुआ है। तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर दिया हुआ है सबसे पहले ये लवप्रीत कौर। लवप्रीत कौर जो है सरकारी कन्या सीनियर सेकेंडरी स्कूल की, इसने हंड्रेड प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं, 600 में से 600 अंक। उसके बाद दूसरा गुर अंकिता कौर, ये इसने जो है ये है सरकारी कन्या सीनियर सेकेंडरी स्कूल की, इसने जो अंक प्राप्त किए हैं हंड्रेड प्रतिशत, ठीक है। तो ये दूसरे नंबर पे। तीसरी जो है वो है आपके यहाँ पे ये समरप्रीत कौर, ये है आ, जो स्कूल है आपका Guru Nanak public senior secondary school Ludhiana से, ठीक है। तो ये मानसा से है, ठीक है, और ये लुधियाना से, ये भी मानसा से, ये और ये लुधियाना से। तो लुधियाना वाले बच्चे ने 600 में से पाँच सौ अंठानवे, ठीक है, 598 अंक प्राप्त करके तीसरा स्थान प्राप्त किया है। तो ये तीन बच्चे जो हैं टॉपर हैं, जल्द ही मेरिट लिस्ट भी आ जाएगी। और रिज़ल्ट कई बच्चे कह रहे हैं चेक करने के लिए लिंक प्रोवाइड करा दो, तो बच्चों रिज़ल्ट आप सारे बच्चों का रिज़ल्ट वो कल आएगा। आज टॉपर्स और मेरिट लिस्ट आएगी, कल बाकी बच्चों का रिज़ल्ट आएगा, ठीक है। मैं शाम तक आपको प्रॉपर वीडियो बना दूंगी कि किस तरीके से आपने अपना रिज़ल्ट चेक करना है, आप खुद अपना रिज़ल्ट चेक कर लोगे, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, और उसके बाद रिज़ल्ट चेक करके मुझे अपने नंबर ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।